हेलो एंड welcome student. काफ़ी सारे स्टूडेंट कह रहे थे कि सर हमें पीछे प्रीवियस ईयर के पेपर का सॉल्यूशन करवाइए, तो हम आज आपके लिए प्रीवियस ईयर का पेपर लेकर आ गए हैं। इसका सॉल्यूशन करवाएँगे आपको पूरा, इससे आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा किस प्रकार का क्वेश्चन पेपर हमारे एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये आप देख सकते हो 2020 का क्वेश्चन पेपर है, ये आपके सामने है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन करते हैं वन बाई वन। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक विद्युत द्विध्रुव असमान विद्युत क्षेत्र में रखा गया है, उस पर आरोपित होता है बल व बल आघूर्ण, केवल बल, केवल आघूर्ण या न बल तथा न यह आघूर्ण। बताइए स्टूडेंट। इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएँगे आपको। आंसर लगा लिया होगा तो इसमें आंसर होगा ए, बल व बल आघूर्ण। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये 2020 का पेपर है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएँगे, आपको अंदाजा हो जाएगा किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन सॉल्यूशन कर लेते हैं। एक आवेश क्यू एक त्रिज्या आर के गाउ गाउसीय गोले में परिबद्ध है, त्रिज्या दोगुनी हो जाए तब बाह्य विद्युत फ्लक्स क्या होगा? बताइए स्टूडेंट। आपके सामने आधा हो जाएगा, समान रहेगा, दोगुना हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। बताइए स्टूडेंट। तो इसका राइट ऑप्शन होगा समान रहेगा। यानी कि एक मान लो ये एक आवेश क्यू है, ये मान लो एक गाउसीय गोला है, इसके अंदर क्यू आवेश रखा हुआ है। अब इस क्यू आवेश इसके अंतर्गत है, है ना, तो इसकी त्रिज्या मान लेते हैं हम आर, इसकी त्रिज्या आर है, तो त्रिज्या को दुगुनी कर दी जाए तो विद्युत फ्लक्स फाई का मान कितना होगा? तो इसमें हमेशा क्या होगा, फाई का मान त्रिज्या को दुगुना करने पर हमेशा समान रहता है क्वेश्चन। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आपको घुमाने वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस एग्जाम में हर बार। तो अगले क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रीवियस ईयर के जो स्टूडेंट Paper Solution करेगा उसको एक अंदाज़ा हो जाएगा किस प्रकार से क्वेश्चन पेपर आते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन, दो एक समान तथा बराबर आवेशों को तीन मीटर की दूरी पर रख, रखा जाता है। यानी कि ये मान लेते हैं हम क्यू क्यू वन आवेश और ये मान लेते हैं हम क्यू टू आवेश, ठीक है, तीन मीटर की दूरी पर रखा जाता है। ये मान लो तीन मीटर की दूरी है, तीन मीटर की दूरी पर उनके मध्य एक पॉइंट छः न्यूटन प्रतिकर्षण बल एफ का मान कितना दे रखा है, एक पॉइंट छः न्यूटन। तो प्रत्येक आवेश का मान ज्ञात कीजिए, यानी कि क्यू का मान ज्ञात करना है। काफ़ी आसान क्वेश्चन है ये स्टूडेंट। तो इसमें आपको दे रखा है दो माइक्रोकुलाम, चार माइक्रोकुलाम, अस्सी माइक्रोकुलाम, दो माइक्रो, चार माइक्रोकुलाम, चालीस माइक्रो, अस्सी माइक्रोकुलाम। बताइए स्टूडेंट क्या होगा इसका आंसर।
बताइए। वो इस सूत्र से होगा, एफ बराबर Q one Q two upon में आर स्क्वायर के, के का मान भी होता है ना, ये फॉर्मूला इसमें लगेगा। आप इसे वीडियो को पॉज करके आसानी से सॉल्यूशन भी इसका कर सकते हैं स्टूडेंट। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपके सामने, इस क्वेश्चन का आंसर होगा सी। जिस जिस स्टूडेंट का करेक्ट आया वो नीचे कमेंट करेंगे, इससे आपका अभ्यास होगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, एस अणु का द्विध्रुव आघूर्ण तीन पॉइंट चार गुणा दस की पावर माइनस तीस सेंटीमीटर है, यानी कि द्विध्रुव आघूर्ण, तो आयनों के मध्य की दूरी क्या होगी बताइए स्टूडेंट। जीरो, दो सेंटीमीटर, दो एम एम, दो पॉइंट बारह गुणा दस की पावर माइनस ग्यारह मीटर। बताइए स्टूडेंट। सबसे पहले आपको द्विध्रुवण आघूर्ण का सूत्र पता होना चाहिए क्या है। तो द्विध्रुव आघूर्ण का सूत्र आपको पता है P equal to two Q A, यह द्विध्रुव आघूर्ण का सूत्र है। इस सूत्र को लगाकर आप सिंपली इसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। काफ़ी आसान क्वेश्चन है ये, फिजिक्स से क्लास ट्वेल्थ से लिया गया है। ये देखिए इस प्रकार से काफ़ी आसान क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाएँगे, ऐसा नहीं कि हार्ड क्वेश्चन ही आपसे पूछे जाएँगे। ये 2020 का Paper Solution चल रहा है स्टूडेंट, ये देख सकते हो आप, ये फिजिक्स के क्वेश्चन चल रहे हैं। अब इसमें किस तरह सरल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ये देखिए। विद्युत विभव का मात्रक क्या है, फटाफट से कमेंट कर दीजिए। न्यूटन या न्यूटन मीटर पर कूलाम, वोल्ट, उपरोक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। बताइए स्टूडेंट, विद्युत विभव का मात्रक कौन सा है इसमें? काफ़ी आसान क्वेश्चन है। तो इसमें आंसर होगा ए व बी दोनों या उपरोक्त दोनों, विद्युत आघूर्ण का, विद्युत विभव का, sorry, newton newton into metre पर कूलाम या वोल्ट। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन छठा आपको, यह न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, आपको न्यूमेरिकल हो सके उतने ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्यूशन करने हैं स्टूडेंट, क्योंकि फिजिक्स में अधिकतर न्यूमेरिकल पूछे जाएँगे। क्वेश्चन आपका, दो मीटर त्रिज्या के एक आवेशित खोखले गोलीय चालक सतह पर 100 वोल्ट विद्युत विभव है, तो केंद्र से एक मीटर दूरी पर विद्युत विभव क्या होगा?
पेन कॉपी लेकर बैठिए स्टूडेंट और इसका सॉल्यूशन कीजिए। दो मीटर त्रिज्या के एक आवेशित खोखले गोलीय चालक की सतह पर 100 वोल्ट विद्युत विभव है, तो केंद्र से एक मीटर की दूरी पर विद्युत विभव क्या होगा? चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। Option A 50 volt, option B 100 volt, option C दो डेढ़ सौ वोल्ट, ऑप्शन डी दो सौ वोल्ट। बताइए स्टूडेंट, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज करके आप आसानी से इसका हल कर सकते हैं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी 100 वोल्ट स्टूडेंट, 100 वोल्ट। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये देखिए, दो गोलाकार चालकों की त्रिज्याओं का अनुपात, यानी कि दो ये गोलाकार चालक है, उनकी त्रिज्याओं का अनुपात एक अनुपात दो है, तो उनकी धारिताओं का अनुपात कितना होगा? काफ़ी आसान क्वेश्चन है, आंसर कर लगा लिया होगा। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी एक अनुपात दो। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है न्यूमेरिकल आपका। चित्र में दिखाए गए ए व बी के मध्य तुल्य धारिता, यदि धारिता कितनी है चार माइक्रोफेराडे ए व बी के मध्य। चित्र में दिखाए गए, तो बताइए इसका आंसर। तुल्य धारिता क्या होगी ए व बी के मध्य? यदि सिक्का मान आपको दे रखा है यहाँ पर चार माइक्रो, तो ए व बी के इन दोनों के मध्य आपको तुल्य धारिता ज्ञात करनी है। काफी आसान क्वेश्चन है, धारिता का सूत्र आपको याद होना चाहिए। तो टिक लगा लिया होगा, तो इसका राइट ऑप्शन होगा आपसे, टाइम दे रहे हैं हम, बता दीजिए अभी तो। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी फोर माइक्रोफेराडे। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएँगे, आप देख सकते हो आप, तो आपको किस प्रकार से तैयारी करनी है आप समझ सकते हो कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन नौ को है, किसी चालक की प्रतिरोधकता व चालकता का गुणनफल निर्भर करता है, यानी कि चालक की प्रतिरोधकता व चालकता का गुणनफल किस पर निर्भर करता है? काट क्षेत्रफल पर, ताप पर, लंबाई पर, किसी पर नहीं। बताइए स्टूडेंट, प्रतिरोधकता तथा चालकता का गुणनफल किस पर निर्भर करता है? लगा लिया होगा, काफी आसान क्वेश्चन है। तो इसमें राइट ऑप्शन होगा काट क्षेत्रफल पर भी नहीं, ताप पर भी नहीं और लंबाई पर भी नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा डी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दस आपको दे रखा है, दो भिन्न प्रतिरोधों के सिरों के बीच समांतर विभवांतर आरोपित किया जाता है, अधिक ऊष्मा उत्पन्न होगी। उच्च विभव पर, निम्न विभव पर दोनों में समान बताना संभव नहीं। ये देख सकते हो आप, आसानी से पढ़ सकते हो इस क्वेश्चन को। दो भिन्न प्रतिरोधकों के सिरों के बीच समांतर विभवांतर आरोपित किया जाता है तो अधिक ऊष्मा किसके द्वारा उत्पन्न होगी, बताइए गाइज। तो ऑप्शन इसमें बी करेक्ट होगा, निम्न प्रतिरोधों पर, ऑप्शन बी इसमें करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इलेवन का क्वेश्चन है, एक समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों के मध्य की दूरी डी है, यानी कि ये मान लो समांतर प्लेट संधारित्र है, इनके प्लेटों के मध्य की दूरी कितनी है, डी। क्षेत्रफल ए, प्लेटों के बीच में एक समान विद्युत क्षेत्र ई है प्लेटों के बीच में, तो उनकी ऊर्जा ज्ञात कीजिए, बताइए स्टूडेंट। आवेश संधारित्र की ऊर्जा का सूत्र आपको सीधा याद होना चाहिए ताकि आप टिक कर दो, यहाँ पर निकालना ना पड़े, ये सीधा याद कर लेना। तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा बताइए। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, वन अपॉन में two E naught E square A D. ये याद ही कर लेना यहाँ पर किसका सूत्र है, आवेश संधारित्र की ऊर्जा का क्या सूत्र है, वन अपॉन में two E naught E square A D. काफ़ी इंपॉर्टेंट सूत्र है, इससे कई प्रकार न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी इसमें पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक तार का प्रतिरोध चार ओम है, यानी कि कोई मान लो ये तार है, इसका प्रतिरोध कितना है, चार ओम ओम। इसकी खींचकर लंबाई को दो गुना कर दिया जाता है, इसकी लंबाई को दो गुना कर दिया है, नए तार का प्रतिरोध क्या होगा? काफी दिमाग घुमाने वाला क्वेश्चन है, बताइए स्टूडेंट। चार ओम, आठ ओम, सोलह ओम, चौबीस ओम, यानी कि लंबाई को दुगना करने पर प्रतिरोध आधा होता है या डबल होता है, ये इसमें फंडा ये है, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। बारह का क्वेश्चन है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, सोलह ओम। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन है, विभवमापी के तार के पदार्थ का प्रतिरोध ताप गुणांक होना चाहिए। जो विभवमापी है उसके तार के पदार्थ का प्रतिरोध ताप गुणांक कितना होना चाहिए? उच्च होना चाहिए, कम होना चाहिए, नगण्य होना चाहिए, अनंत होना चाहिए, कैसा होना चाहिए स्टूडेंट बताइए स्टूडेंट।
तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, नगण्य। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है आपका। क्या क्वेश्चन है हम रीड कर लेते हैं। दिए गए मीटर सेतु संतुलित अवस्था में, ये मीटर सेतु का आपको चित्र दिया हुआ है, ये संतुलित अवस्था में, तो अज्ञात प्रतिरोध इसका आर का क्या क्या ज्ञात करना आपको मान। तो इस वीडियो को पॉज करके आप आसानी से पेन पेपर लेकर इसका सॉल्यूशन कर सकते हो। तो इसमें ऑप्शन दे रखा है 220 ओम, 110 ओम, 55 ओम, 13.75 ओम। क्योंकि हम यहाँ पर सॉल्यूशन करवाएंगे तो पूरा पेपर है वो कवर नहीं होगा स्टूडेंट। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए 220 ओम। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, किरचॉफ के प्रथम तथा द्वितीय नियम आधारित है। किरचॉफ ने दो दिए थे नियम, प्रथम व द्वितीय नियम, ये किस पर आधारित है? ऑप्शन ए धारा तथा ऊर्जा संरक्षण के नियम पर, ऑप्शन बी आवेश तथा ऊर्जा संरक्षण के नियम पर, ऑप्शन सी द्रव्यमान तथा आवेश संरक्षण के नियम पर, ऑप्शन डी कोई नहीं। बताइए स्टूडेंट, किरचॉफ के किरचॉफ ने दो नियम दिए थे, यह किस पर आधारित है? बताइए जल्दी। तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी आवेश तथा ऊर्जा संरक्षण के नियम पर, क्योंकि किरचॉफ का प्रथम नियम है वो तो आवेश के नियम पर आधारित है, जबकि सेकंड नियम है वो किस पर आधारित है? ऊर्जा संरक्षण के नियम पर। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फटाफट। ये काफ़ी लंबा क्वेश्चन है, आप इसे पॉज करके भी पढ़ सकते हो। विभवमापी के प्रयोग पर विद्युत वाहक बल ई नगण्य आंतरिक प्रतिरोध का सेल प्रतिरोध तार की लंबाई एल पर संतुलित होता है। दूसरा सेल जिसका विद्युत वाहक बल ई है, नगण्य आंतरिक प्रतिरोध है, प्रथम सेल के समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, नई संतुलित लंबाई क्या होगी? यानी कि काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है, आप इसे पॉज करके पढ़ सकते हो। ये हम करवा रहे हैं 2020 के पेपर का सॉल्यूशन। आप देख सकते हो R U H S entrance exam में किस प्रकार के क्वेश्चन पेपर आपसे पूछे जाएंगे, किस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे स्टूडेंट। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी एल। तो स्टूडेंट आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी, अब हमने 16 तक कर लिए, आगे हम अगले वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।